नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स इन हिंदी में दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगी विटामिन और मिनिरल से होने वाले फायदे और नुकसानों के बारे में लेकिन इस जानकारी को देखने से पहले आप प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले जिससे आप हमारी हर नई वीडियो से अपडेट होते रहें दोस्तो विटामिन और मिनिरल ऐसे पोशकततो हैं जो शरीर को सुचारो रूप से काम करने के लिए दूसरे पोशकततों के साथ जरूरी होते हैं अधिकतर विबिन तरह के भोजन और संतुलित भोजन करने पर विटामिन और मिनिरल की पूरती हो जाती है विटामिन दो तरह के होते हैं फैट सोल्यूबल विटामिन और वाटर सोल्यूबल विटामिन फैट सोल्यूबल विटामिन जदतर वसा में पाए जाते हैं विटामिन A, विटामिन D और विटामिन E तथा विटामिन K फैट सोल्यूबल विटामिन है Water Solubal Vitamin शरीर में जमा नहीं होते ही इसलिए इन विटामिन को जल्दी जल्दी लेते रहना आवश्यक होता है Vitamin C, B और Folic Acid Water Solubal Vitamin है दोस्तों, Mineral तीन कार्णों से बेहद महत्पूर्ण होते हैं शारिरिक धांचे और दातों की मजबूते के लिए शरीर में मौझूद फ्लड और बाहरी सेल्स को कंट्रोल करने के लिए तथव्यक्ति दुआरा खाय जाने वाले भोजन को उर्जा में परिवर्तित करने के लिए मीट, डाल, मचली, दूद और सूखे मेवे आदी इनके परमुक्सोर्स है तो चलिए दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं विटामिन और मिनिरेल्स के लाव नमबर एक मेटाबोलिजम मेटाबोलिजम कई तरह की परकिरियाओं के जर्य भोजन को स्टोर करके उसमें पोशक तत्वों को उर्जा के रूप में जलाता है ऐसे में विटामिन और मिनिरल पाचन और मेटाबोलिजम में बड़ा रोल अदा करते हैं सभी B-विटामिन जिसे की विटामिन B2 या राइबो फलेवीन, विटामिन B6 और विटामिन B12 कार्भोहाइडरेट, प्रोटीन और वसा के मेटाबोलिजम के लिए जरूरी होते हैं मैगनीशन भी उर्जा के लिए महत्वपूर्ण है नमबर दो हर्दे रोजाना के भोजन से मिलने वाले विटामिन और मिनिरल हर्दे के स्वास्ते के लिए बेहत जरूरी होते हैं विटामिन A, C और E के साथ ही भीटा कैरोटीन में एंटियोक्सिडेंट गुन होते हैं जो हर्दे संबंदी बिमारियों से बचाते हैं विटामिन B3 या निया सीन कॉलिस्टरोल लेवल को कम कर देता है विटामिन और मिनिरल हडियों के स्वास्ते और हडियों की सुरक्षा के लिए भी जरूरी होते हैं विटामिन और मिनिरल औस्टोपोरसिस जैसे बिमारी से बचाते हैं विटामिन D हडियों के लिए बहत जरूरी है क्योंकि विटामिन D के कारण ही हडिया केल्शम ग्रहन कर पाती है विटामिन K भी हडियों के स्वास्ते के लिए जरूरी है ये केल्शम और विटामिन D को सपोर्ट करने का कारिय करता है दोस्तो ये थे विटामिन और मिनिरल से होने वाले फायदे अब जान लेते हैं इनके नुकसानों के बारे में दोस्तों विटामिन और मिनिरल के लाब के साथ ही कुछ नुकसान भी है विटामिन और मिनिरल सपलीमेंट लेने से पहले चिकित्सक से प्रामर्श लेना बेहद जरूरी है विटामिन और मिनिरल्स के कुछ तत्व ऐसे हैं जो यदि लंबे समय तक शरीर में रहे तो शरीर के कई हिस्सों को नुकसान पहुचा सकते हैं विटामिन सी की सोग मिलीग्राम से ज़्यादा मात्रा लेने पर पेट दर्द, डाइरिया और दूसरी पाचन संबंधी परेशानिया हो सकती हैं वही फासफोरस से उत्तक और शरीर के कई अंगों को नुकसान होने की संभावना रहती है जबकि जिंक से शरीर की रोग परतिरोदक्शमता पर असर पड़ता है रोजाना 10 मिली ग्राम से ज़्यादा विटामिन बी की मात्रा भी इतना नुकसान देती है कि व्यक्ति को लकवा भी हो सकता है वही मैगनीज से बड़ी उमर में मास पेशा पर भावित हो जाती है तो दोस्तो ये थे विटामिन और मिनिटल्स से होने वाले लाब और नुकसान आपको आज की जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं हम आप तक ऐसी ही नई और बहतरीन जानकारिया पहुचाते रहें इसके लिए आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना और वीडियो को लाइक वशेर करना ना भूले हम आपसे जल्दी मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ तब तक आप अपना ध्यान रखें खुश रहें, स्वस्त रहें, धन्यवाद